आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंत Video Solution पाओ डाउनलोड नाओ Assertion Reason का हमारे पास Question है जिसमें Assertion हमें दी होई है कि Pollen Tube की Growth को Direct करने में Synergits का Important Role होता है अब यहाँ पर हम Flaring Plants की Sexual Reproduction की Process की बात कर रहे हैं तो सबसे पहले उनकी Embryo Sac का Structure समझना हमारे लिए जरूरी है Embryo Sac हम देखते हैं कि Angio Sperms में पाया जाने वाला वो Structure है जो कि Female Gametophyte को Represent करेगा क्योंकि जो Female Gamet होगा या Egg होगा वो हमें यहाँ पर मिलेगा तो कौनसे कौनसे Cells इस Embryo Sac में होता है आईए यह जान ले इस तरह से हमें कुछ Cells की Arrangement यहाँ पर मिलती है इन सब का Significance पहले हम समझ लेते हैं यह हमारा Embryo Sac होगया इस तरह से इसके Structure को Represent कर सकते हैं यहाँ पर जो ऊपर की तरफ हमें तीन Cells दिख रहे हैं यह हमारे Antipodal Cells कहलाते हैं इसके बाद में बीच का जो बड़ा सा Cells है यह हो जाता है हमारे Embryo Sac का Central Cell यह जो दो Elongated Cells दिख रहे हैं यह हो गए हमारे Synergid जिनके बारे में हमसे पूछा गया है और इनके उपर यहाँ पर हमारा Female Gemid या Egg Present है फिर हम देख सकते हैं कि Central Cell में दो Nucleus हैं इन्हें हम Polar Nucleae का नाम देते हैं तो अब यह Embryo Sac Ovule के अंदर होता है और हमें Micropile नाम की यहाँ पर एक Opening मिलती है जिसके थूँ Polar Nucleus i.Embryo Sac को Enter करेंगी हमें मालूम है कि Pollen Grain Male Gemidophite को Represent करती है और यह Pollen Grain जब किसी फ्लार के Stigma पर गिरेगी तो अगर वो Compatible Stigma होगा तो Pollen Grain की Germination हो जाएगी और Pollen Tube बनेगी जिसके थूँ दोल Male Gemid इस Embryo Sac तक आएंगे तो Pollen Tube जब Embryo Sac को Female Gemidophite को Enter करने की कोशिश करती है तो Micropile नाम के इस Aperture या Opening के थूँ करती है लेकिन किस तरह से इसको ट्रावल करके एग तक पहुचाना है Male Gemidophite को इसके लिए इसको Direct यह Synergid Cells करते हैं हम देखते हैं कि Synergid Cells के उपर एक Philiform Apparatus नाम के Structure होते हैं हम कह सकते हैं कि यह Synergid में से निकलने वाली Projections है जो कि Pollen Tube को Guide करने में Help करती हैं और इनही के थूँ होते हुए Synergid में Pollen Tube एंटर करती है और अपने Contents को Embryo साथ में Release करती है तो यह बिल्कुल सही बात है कि Pollen Tube के Growth को Direct करने में Synergid का Important रोल होता है पैदी चीज़ तो यह कि Philiform Apparatus की Help से यह Direct करते है Pollen Tube को और दूसरी चीज़ कि कुछ Chemical Substances हम कह सकते हैं कि कुछ Proteinaceous Substances या कुछ Enzyme भी यह सिक्रीट करते हैं जो Pollen Tube को अपनी तरफ अट्राक्ट करें तो Reason भी आपर सही दिया हुए Synergid's Chemotropically Active Substance अपने Contents यह सही जगा पर Release कर सके तो यहाँ पर सही आंसर Option A माख कर देंगे Assertion भी सही है कि Pollen Tube को Guide करने में Synergid का रोल होता है और Reason भी सही है कि Synergids कुछ Chemotropically Active Substance सिक्रीट करते हैं ताकि Pollen Tube प्रॉपर डिरेक्शन में ग्रो कर सके Classics to 12 से लेके Need IIT जेही Means और Advanced के लेवल तक 10 मिलियन से जादा स्टुडेंट्स का भर हो सा आज जी डाउनलोट करें डाउटने टाप यह WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8444 सुपर